हेलो गाईस वेलकम टू क्रिसी क्रोचिट चलेंग तो आज मैं आप लोगों को सुन्दर एक ड्रेस बना के दिखाऊंगी इसे बनाना बहुत ही आसान है गाईस एक दम मतलों की डबल क्रोचिय के ऊपर इसे मैंने बनाया कोई भी इसे बना लेगा अगा थोड़ा से भी रभाव है ना, वो भी बनालेगा बस आपको जनना ही है डबल क्रोचिया सिंगेल क्रोचिया हाब डबल क्रोचिया एही सब आपको जनना है और कुछ नहीं जनना है go From the channel to www.sats.it में वीडियो का लिंक दे दूंगी तो चलिए जादा नहीं बात करते हैं बनाना सुरू करते हैं क्रोश्या हुक ले लिया 2.5 mm यानी 12 नमबर क्रोश्या और यहां पे दिखिए चोली मैंने पहले से बना लिया और इसका वीडियो आपको चलेंग में मिल जाएगी और वीडिय चेन मेरा यहां पे पहले से है 2 और 3 सेम इसी लूम में और एक बार डबल क्रोश्या बनाएंगे जैसे घेरा बनाते हैं स्टार्ट में हर चेन में 2-2 बार डबल क्रोश्या बना लेंगे जितना वे चेन आपको दिखेगी हर चेन में दो दोबा डबल क्रोशर बनाते हुए राउन को कम्प्लिट कर लेंगे तो देखे राउन कम्प्लिट हो गई राउन कम्प्लिट होने के बाद देखे यहाँ पे यह जो स्टार्ट में तीन की चेन में ने लिया था एक, दो, तीन, तीसरी चेन में यहाँ पे आ करके स्लिप स्टीस से जोड देंगे और एक चिल्ले की धागा को काट देंगे अब दूसरी कलर का उल ले लेंगे आपकी पसंद की कोई भी कलर लीजिए नॉट लगाएंगे और क्रोशिया में धागा को डाल लेंगे जहाँ पे मैंने स्लिप स्टीस से धागा को काटा सेम उसी होल में देखे इस लूप से निकल लिया और यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे एक, दो, और तीन, तीन चेन बनाया सेम इसी होल में और एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे यहाँ पर double crochet बनाएंगे लेकिन थोड़ा सा अलग देखिए हमारे crochet में देखिए तीन धागा है सबसे पहले एग निकालेंगे फिर दो निकालेंगे फिर दो निकालेंगे ठीक है तो इस तरह से double crochet बनाएंगे chain 1 यहाँ पर दो चेल लेंगे ठीक है loop लेंगे same इसी hole में double crochet बनाएंगे लेकिन double crochet बनाते टाइम पर क्या करते हैं हम दो धागा एक सा निकालते हैं फिर दो धागा निकाल दिया लेकिन ऐसे नहीं बनाएंगे हम थोड़ा सा अलग करके बनाएंगे यह देखिए सबसे पहले एक निकालेंगे फिर दो और फिर दो तो एक double crochet हो गया फिर से होई करेंगे एक धागा निकालेंगे और फिर दो धागा निकालेंगे फिर दो तो यहाँ पर देखिए 4 double crochet का pattern बन गया फिर chain 1 4 double crochet के middle में 2 chain आएगी pattern के बाद एक ही chain आपको लेना है loop लेंगे लूप लेने के बाद यहाँ पर तीन चेन स्किप करना है एक दो तीन चोथी चेन में फिर डाबल करोशिया बनाएंगे लेकिन एक एक धागा निकालेंगे फिर दो दागा और फिर दो फिर और एक बार बनाएंगे सेम होल में दो chain लेंगे फिर इसी होल में फिर से बनाएंगे double crochet एक धागा फिर दो और फिर दो चार double crochet बनाएंगे एक ही होल में तो देखे कुछ इस तरह से दिखेगा इसका जो double crochet का जो finishing न ये बहुती सुंदर लगता है दिखने में तो इसी तरह से पूरा round complete कर लेंगे, फिर से एक chain लेंगे और यहाँ पर तीन डबल, तीन चीन skip करेंगे, चौती chain में pattern बनाएंगे, ठीक है, तो इसी तरह से round को हम complete कर लेंगे, तो देखिए round complete हो गया है, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आट chain नहीं है, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच chain है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, अभी तक हम तीन chain skip करके, चौती chain में हम बना रहे थे, आभी एक, दो, तीन, तीसरी chain में double crochet बनाएंगे, क्योंकि यहाँ पर chain कम है, तो दो chain skip करेंगे, और तीसरी chain में इस तरह से pattern बना लेंगे, chain 1, अब यहाँ पर start में देखिए, दो double crochet है, और यहाँ पर यह जो chain दिख रहा है, इसमें हम slip stitch से जोड देंगे, फिर यह जो hole दिख रहा है, आपको hole में एक बार slip stitch बनाएंगे, अब pattern कितना हुआ है, मेरा यह में आपको दिखा देती हूं, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, शाथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, ग्यारा pattern बना है, एक, दो, और तीन, तीन चेन लिया, तीन चेन लेने के बाद इसी hole में, सेम उसी तरह से double crochet बनाएंगे, दो double crochet, तीन की चेन एक double crochet बनती है, देखिए, यहाँ पर तीन double crochet हो गया, एक, दो, आप तीन, तीन चेन लेंगे, फिर इसी hole में तीन double crochet बनाएंगे, एक, दो, तीन, तो chain 1, pattern complete होने के बाद चेन 1 आपको लेना है, फिर देखिए, next pattern की hole में, फिर उसी तरह से, तीन double crochet, तीन chain और तीन double crochet, देखिए, तीन double crochet, एक, दो, तीन, तीन chain, फिर इसी hole में, फिर से तीन double crochet, तो इसी तरह से हम round को complete कर लेंगे, तो देखिए, round complete हो गई, और यहाँ पे देखिए, chain का loop उठाएंगे, और यहाँ पे, slip stitch से जोड़ देंगे, फिर next chain को उठाएंगे, यहाँ पे slip stitch करेंगे, फिर hole में एक बर करेंगे, तो यहाँ पे देखिए, slip stitch करते हुए, hole तक मैं आ गया हूँ, अब यहाँ पे तीन chain loop लेंगे, दो double crochet, तीन double crochet, यह चार double crochet, क्योंकि तीन की chain साथ में हमें साही गिनना है, तो यहाँ पे चार double crochet बनाया, तीन chain, फिर loop लेंगे, फिर से चार double crochet बनाएंगे, इस round में चार double crochet बनाना है, चार double crochet बनाने के बाद, तीन chain, उसके बाद, चार double crochet एक ही hole में, फिर जब next pattern में आएंगे, यह pattern complete हो जाने के बाद, देखिए, यहाँ पे एक chain मैंने लिया, यहाँ पे सेम तरीका रहेगा, यहाँ पे दो chain नहीं होगी, तो इस round complete करेंगे, फिर और एक round complete करेंगे, तो यह round complete हो जाने के बाद, जो next round हम start करेंगे, उसमें हम 5 double crochet बनाएंगे, अभी देखिए, एक, दो, तीन, चार, इस pattern में, राउंट में, इसके बाद, राउंट में 5 double crochet हो जाएगे, लेकिन यहाँ पे chain 3 रहेगी, और यहाँ पे chain 1 रहेगी, तो इसी तरह से 2 round हम complete कर लेंगे, तो 2 round complete करने के बाद ही मैं दिखाती हूं, तो गाइस देखिए, मेरा round complete हो गया, यहाँ पे slip stitch से जोड देंगे, slip stitch से जोड दिया, एक chain लेके धागा को cut देंगे, इस तरह से extra धागा को पीछे की तरफ थोड़ा सा loop उठा के लेके आएंगे, और बाकी extra को cut कर देंगे, और यहाँ पे देखिए, मैंने 3 round बनाया, 1, 2, 3, ठीके, 3 round बनाया, भी 3 round पे देखिए, 1, 2, 3, 4, जो 4 double crochet है, यह व लेकिन और एक round बनाएंगे, तो एक चोली की हिसाब से जो घेरा है, बहुत बड़ा हो जाएगा, गाइस, तो इसलिए मैंने 1, 2, 3, 3, 4 double crochet है, तो इसमें मैंने घेरा को complete कर दिया, आप यहाँ पे देखिए, मैंने border बना लिया, कुछ भी नहीं किया, हार double crochet की hole में, यहाँ देखिए, जो double crochet वाला row है, इसमें 2 single crochet, 2 single crochet, 2 single crochet, सीधा आने के बाद जैसे, यहाँ पे turn करना होता है, तब यहाँ पे 3 single crochet मैंने बना दिया, ठीके, उसके बाद देखिए, बाखी, एक एक, double crochet की hole में, एक, एक single crochet मैंने बना दिया, फिर जब यहाँ पे आएंगे, round यहाँ जब यहां पर गूमना होता होगा तो यहां पर कॉर्णर में आपको तीन शिंगल क्रोश्या बना ना एक ही वल में फिर बाकी देखेουμε एक दो सिंगल क्रोश्या थी करेंगे दार दों ने कंपलीट यहां बनाएंगे एक, एक, एक हर hole में double crochet की hole में बनाते हुए एक-एक single crochet यहां तगाएंगे यहां पर देखिए ए जो double crochet वाला रो है यहां पर दो बनाएंगे और धागा को पीछे की तरब लेके जाएंगे round complete करके cut कर देंगे तब blue color वाला धागा ले लेंगे और यहाँ पर इस तरह से knot लगाएंगे knot लगाने के बाद यह दिखे यह जो पहला round में यह तीन double crochet है यह जो middle वाला double crochet है इस तरह से crochet डालेंगे और यहाँ पर धगा को फसाएंगे एक, दो और तीन, तीन चेल लेंगे और यह जो धागा है हम पीछे की तरब दे देंगे दे दिया अब यहाँ पर देखे तीन चेन लिया तीन चेन लेने के बाद देखे यह जो एक चेन की space दीख रहा है यह बला यहाँ पर हम single crochet बनाएंगे फिर एक, दो, तीन, तीन चेन लिया फिर next में बनाएंगे एक, दो, तीन, तीन चेन लिया फिर यहाँ पर बनाएंगे single crochet ठीक है अब यहाँ पर देखे चार double crochet है चार के उपर चार बार single crochet बनाना है एक, दो, तीन, चार, चार हो गया आप देखे यह दो चेन की hole है यहाँ पर तीन बार single crochet बनाएंगे एक, दो, एह हो गई, तीन, तीन बर बनाने के बाद देखें, यहाँ पर चार डबल क्रोशिया है, चार के उपर चार बर डबल क्रोशिया बनाना है, एक एक बर, तीन, और एह हो गया, चार, ठीक है, यह देखें, मैंने पूरा बना लिया, तो देखें, पूरा करने के बाद, यहाँ पर यह देखिए यह जो होल दिख रहा है आपको इधर से क्रोशया नहीं डालना है इस तरह से इस तरह से डालने के बाद यहाँ पर हम सिंगल क्रोशया बनाएंगे single crochet बनाएा single crochet बनाने के बाद 1, 2, 3 3 chain लेंगे फिर यह देखिए next जो होल है यहाँ पर single crochet बनाएंगे फिर 1, 2, 3 फिर यहाँ पर बनाएंगे 1, 2, 3 फिर देखिए आव आगया यहाँ पर यह जो 3 double crochet मैंने छोड़ दिया था इसमें बनाएंगे single crochet तीन तीन चेन लिया फिर इस तरह से गूमेंगे गूमने के बाद इसी चेन में ही फिर से यहाँ पर सिंगल क्रोश्या बनाना है फिर तीन चेन एक दो और तीन एक दो तीन ठीक है आप देखे आपको समझ में आ जाएगी इस तरह से दिखेगी आप देखे यहाँ पर चार डबल क्रोश्या है तो चार में से चार बार सिंगल क्रोश्या बनाना है एक दो तीन चार फिर देखे होल आ गया इसमें एक दो और यह तीन तीन डबल कुरोसिया मैंने बना लिया यह जो होल था और यहाँ पर देखिए चार डबल कुरोसिया फिर से आया है चार के उपर चार बार सिंगल कुरोसिया बनाना है दो तीन और यह हो गया चार बाकी यह चेन आ गया है इसमें हम इस तरह से कुरोसिया डालेंगे और यहाँ यहां पर सिंगेल करोश्या बनाएंगे तरहें फिर इसी जन में ही सिंगल के बनाते हुए यहां तक आएंगे फिर यहां से यहां तक फिर आपस में यहां तो इसťe तरह से हम राउन कोывает कर लेंगे तो देखिए गास राउन कॉंपलीट हो गईंगे और यहां पर देखिए मैं ने लास्ट डबल क्रोशिया में सिंगल क्रोशिया मैंने बनाया डबल क्रोशिया की ऊपर अब यहाँ पे इस तरह से क्रोशिया डालेंगे और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे एक, दो, तीन, तीन चेन इसी होल में सिंगल क्रोशिया एक, दो, तीन चेन करना है चोली आपको सबसे पहले बड़ा बनाना है चोली जैसे आपको बड़ा बनाना है यह जो घेरा में मैंने एक राउंड बनाया वहां पर आपको दो या तीन राउंड बनाना पड़ेगा दो राउंड तीन राउंड ज्यादा मत बनाईए क्योंकि यह जो पत्ती है इसक इसका जो लेंध है आपको बढ़ा देना है जैसे कि यहां पर मैंने तीन राउंड बना दीजिए अगर बड़ा बनाना चाते है तो तब छे राउंड बना बनाएंगे तो आपको क्या करना है देखिए स्टार्ट में तो डबल क्रोशिया दो डबल क्रोशिया बना उसके बनाने के बाद देखिए इस होल में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे शिंगल क्रोशिया फिर से तीन चेन जहां पर मैंने स्टार्ट किया था सेम चेन में यहां पर मैंने सिलिप स्टीज से जोड देंगे फिर एक चेल लेके धागा को काटेंगे और पिछे की तरब लेके जाएंगे पहले से यह जो स्टार्ट किया था धागा है एक दूसरे के साथ नॉट लगाएंगे और धागा को कट कर देंगे गाइस इसे बनाना बहुत ही आसान है और ड्रेस बहुत सुंदर लग रहा है और देखें मैंने यहां पर बॉर्डर मैंने दे दिया स्ट्रिप सिंगेल कुरोसिया से यह बॉर्डर दिया देखें कितना अच्छा लग रहा है अगर इसे थोड़ा सा स्टोन देके डिकोरेट करना चाहते है तो और भी अच्छा लगेगा इस टाइप का अगर आपके पस लगाना है और पत्ति की यहां पर लगाना है तो मैं पूरा लगा लेती हूं उसके बाद आपको दिखा देती हूं कि कैसे लग रहा है ड्रेस तो गाइस देखें कितना सुंदर लग रहा है डेकोरेट करने के बात इतना सुंदर लग रहा है बनाने के बात यह आपको पता चलेगी अगर आपके पास यह स्टोन नहीं है तब ही आप छोड़ दीजिए ऐसे सुन्दर लग रहा है बहुत ही सुन्दर लग रहा है आप बना के देखो इस तरह से ड्रेस बनाई है और लटो को पाल के पहनाई है और इस तरह से और भी बहुत सुन्दर सुन्दर ड्रेस द काने के लिए